Hello students, welcome to Shikshayug Maths Academy. Students, हम पढ़ रहे थे आधुनिक भारत, इसके साथ हम पढ़ रहे थे मैथ्स और इसके साथ हम और भी पढ़ रहे थे Railway ग्रुप डी और एनटीपीसी के प्रीवियस ईयर। ठीक है, ये हमारे चैनल के द्वारा की जाने वाली आपको सुविधाएं हैं। हम आज का जो लेक्चर लेके आए हैं वो है आधुनिक भारत के ऊपर, और आधुनिक भारत में हम पढ़ रहे थे मराठा साम्राज्य के बारे में। मराठा साम्राज्य में हमने पढ़ा था शिवाजी के बारे में, शिवाजी के बाद हमने पढ़ा था उसके उत्तराधिकारियों के बारे में, और उसके बाद पढ़ेंगे हम पेशवाओं के बारे में। ठीक है, हमने कहाँ तक पढ़ा था पीछे? हमने पढ़ा था शिवाजी के बारे में, ठीक है, हमने पढ़ा था उसके उत्तराधिकारियों के बारे में। अगर आपने नहीं देखी है क्लास पीछे की तो आप ज़रूर देखें, क्योंकि पीछे की क्लास नहीं देखने के बाद ये क्लास आपको शायद कम समझ में आएंगी। और आज पढ़ेंगे हम पेशवाओं के बारे में। और पेशवा सीरीज है, ये सबसे लंबी सीरीज है, इसमें बहुत से पेशवा हैं। और पेशवाओं के लास्ट में ऐसी समस्या होती है कि ये ना अंग्रेज़ों के साथ भी संधियाँ कर लेते हैं, और वहाँ पे बहुत सी ज़्यादा संधियाँ हैं और बहुत सी ज़्यादा ही शर्तें रखी जाती हैं, और एग्ज़ाम में भी बहुत आते हैं कि ये संधि किस किस के बीच में हुई थी, ये संधि किस किस के बीच में हुई थी, अलग अलग से, और किस संधि के अंदर क्या प्रावधान था। ऐसे एग्जाम में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से प्रश्न आपके आते हैं, चाहे आपके एग्जाम UPSC, HCS, P, UP, PCS जो भी हो, या आपके वन डे एग्जाम हो कोई भी, वहाँ से प्रश्न आपके ज़्यादा आते हैं। तो आज पढ़ेंगे हम पेशवाओं के बारे में। ठीक है, हमने पीछे तक पढ़ा था साहू के बारे में, ठीक है, राजा साहू के बारे में। जब साहू ने पेशवा नियुक्त किया था किसको? बालाजी बाजीराव को। किसको किया था? बालाजी सॉरी <clears throat> बालाजी विश्वनाथ को। किसको किया था? बालाजी विश्वनाथ को। और बालाजी विश्वनाथ कौन थे? ये एक बहुत महान विभूति हुए हैं भाई। ठीक है, बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ की हम बात करेंगे ना तो पेशवा बालाजी विश्वनाथ, यहाँ तक सही दिख रहा है, पेशवा बालाजी, थोड़ा सा कट रहा, चलो कोई नहीं। बालाजी विश्वनाथ के बारे में हम पढ़ रहे थे, तो एक बार इनका नाम लिख लेते हैं हम, पेशवा बालाजी विश्वनाथ। ठीक है, बालाजी विश्वनाथ को पेशवा किसने नियुक्त, इनका शासनकाल लिखते हैं एक बार, 1713 से और 20 तक इनको नियुक्त किया था ना, इनकी नियुक्ति की थी साहू ने। ठीक है, इनको नियुक्ति देने वाले कैंडिडेट थे, नियुक्ति की थी इनकी साहू ने। साहू कौन थे? साहू कौन थे? शिवाजी के पुत्र। ठीक है, अब क्या हुआ, जब इनको पेशवा नियुक्त किया तो इन्होंने क्या किया, एक तो साहू को गद्दी दिलाने में सहायता की थी। इनके बारे में जो फैक्ट्स हैं जो एग्जाम में पूछ लेते हैं, और जो हमें अपनी कहानी के बारे में, हमें इनके इतिहास के बारे में जो पता होना चाहिए वो हम समझते हैं कि इसमें हुआ क्या था, इस दौरान क्या क्या घटना हुई थी। इसने क्या किया, एक तो साहू को गद्दी दिलवाई। ठीक है, साहू को गद्दी दिलवाई। गद्दी कैसे दिलवाई भाई?
अगर आपके मन में ये सवाल आता है कि गद्दी दिलवाई कैसे, क्योंकि साहू जब औरंगजेब की कैद में थे तो उस समय मराठा साम्राज्य का प्रशासन था साहू की चाची ताराबाई के हाथ में, पीछे हम क्लास में पढ़ चुके हैं। अब जब साहू कैद से आज़ाद हुए औरंगजेब की मृत्यु के बाद, तो इन्होंने क्या किया, बालाजी पेशवा बालाजी विश्वनाथ ने, ये इनका नाम है बालाजी विश्वनाथ, इन्होंने क्या किया कि अपनी सेना को मजबूत करते हुए और इनकी सहायता की, जिससे इनका पक्ष मजबूत हुआ और जिससे ताराबाई है वो दक्षिण कर्नाटका की ओर चली गई, ठीक है। <clears throat> और ये क्या थे, इन्होंने फिर साहू को सतारा दिलवाया, जिससे सतारा पे शासन हुआ। और इनकी चाची जो ताराबाई थी ना, साहू की चाची, साहू की चाची कौन थी, ताराबाई, इनको कौन सा क्षेत्र मिल गया था, नीचे का यानी दक्षिण का क्षेत्र मिल गया था, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, साहू ने इसको, अब साहू शासक बन गया तो साहू ने इसको एक नया पद दिया, ठीक है, और एक नया पद का गठन किया। साहू ने नया पद का गठन किया जो पहले नहीं हुआ करता था, एक नया पद का सृजन किया। नया पद का सृजन का मतलब है जो अब हुआ है, जो अब पैदा हुआ है, जो अब है, इससे पहले वो नहीं था। नया पद का सृजन किया, और इस सृजन किया का तो हम लिख चुके थे ना, सृजन किया जिसका नाम था सेना करते, जिसका नाम क्या था, सेना करते। ये नया पद था एक सेना करते। ये साहू ने एक नया पद का सृजन किया और साहू ने क्या किया, इसको विश्वनाथ को यानी बालाजी विश्वनाथ को, बालाजी विश्वनाथ को, बालाजी विश्वनाथ को सेना करते नियुक्त किया, सेना करते नियुक्त किया। अब आपके मन में ये सवाल आता होगा कि सेना करते क्या होता है भाई, ठीक है, सेना करते नियुक्त किया। अब आपके मन में सवाल आता है कि सेना करते क्या होता है, सेना करते नाम तो हमने सुन लिया, सेना करते होता क्या है। सेना करता, सेना करते का मतलब होता है सेना को संगठित करने वाला, सेना को संगठित करने वाला, ठीक है, करने वाला। सेना करते क्या होता है, सेना को संगठित करने वाला। साहू को जब राजगद्दी मिल गई तो इसने क्या किया, बालाजी विश्वनाथ को सेना करते बनाया ताकि वो अपनी पसंद से क्या कर सके, सेना का संगठन कर सके, सेना को एकत्रित कर सके, उसका संगठन कर सके, यानी कि अपनी मर्जी से सेना मजबूत कर सके। और जब ऐसी स्थिति होती है, मजबूत होता है बालाजी विश्वनाथ, तो अब एक ऐसा दौर भी आ जाता है कि जब ये होते हैं ना, ये क्या नाम था इनका, मुगल सम्राट, मुगल सम्राट औरंगजेब की तो मृत्यु हो ही चुकी होती है। वहाँ मुगलों के क्या थे दरबार में भी क्या है, एक संघर्ष चल रहा है। वहाँ जो शासक है मुगल सम्राट है वो है उस समय फर्रुखसियर। उस समय कौन होता है? फर्रुखसियर है। अब वहाँ फर्रुखसियर के बारे में हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था दो सैयद बंधुओं के बारे में भी पीछे की क्लासेस में, ठीक है। अब से पहले हम इनके बारे में सैयद बंधुओं और फर्रुखसियर के बारे में पढ़ रहे थे, पढ़ चुके हैं। तो यहाँ से कहानी और निकल के आती है जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होती है समझना। मुगल सम्राट होता है उस समय <clears throat> कौन? मुगल सम्राट कौन है? फर्रुखसियर, ठीक है। कहानी को समझे आप, मुगल सम्राट है फर्रुखसियर। अब इससे ना पब्लिक है परेशान भाई, और यहाँ पे दो सामंत हैं जिनको बोलते हैं सैयद बंधु। क्या नाम है? सैयद बंधु, ठीक है। अब सैयद बंधु कॉल करते हैं इनके पास, यानी कि बुलाते हैं, कॉल का मतलब बुलाते हैं किसको? बालाजी विश्वनाथ को। बालाजी विश्वनाथ को कौन बुलाते हैं? सैयद बंधु। कहाँ पे? मुगल दरबार में। मुगल दरबार में मुगल सम्राट कौन है? फर्रुखसियर। कौन है? फर्रुखसियर। ये कहते हैं कि जो फर्रुखसियर है ना, ये कायर बंदा है, ये ना एक शासन के लायक बंदा नहीं है, लेकिन राजा है, इसको हटा भी नहीं सकते, लेकिन हम इसको हटाना चाहते हैं। भाई विश्वनाथ एक बार आप आ जाओ, हमारी हेल्प कर दो, किनकी? सैयद बंधुओं की, तो हम क्या कर देंगे, इसको हटा देंगे, शासन से हटा देंगे। किसको? मुगल सम्राट को। देखो वक्त कहाँ से कहाँ बदल रहा है। अब मुगल सम्राट को हटाने के लिए कौन जा रहे हैं? मराठे जा रहे हैं। और कभी मराठों के डर से नहीं, कभी मुगलों के डर से मराठा सरदार राजा राम कभी अपनी गद्दी पर नहीं बैठा था। अब देखो समय क्या आ रहा है, और भी बदलेगा आगे आगे, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। अब क्या करता है सैयद बंधुओं की ये करता है सहायता, और फर्रुखसियर को गद्दी से हटा देते हैं, ठीक है। मैं सारी बातें नहीं लिखूंगा, आप समझें। ये फर्रुखसियर को गद्दी से हटा देते हैं। अब फर्रुखसियर को तो गद्दी से हटा देते हैं, ये सैयद बंधुओं के साथ एक समझौता करता है जिसको बोलते हैं आमतौर पर संधि, कि भाई मैं ना आपकी सहायता तो करूँगा, कुछ मेरा भी नुकसान होगा, मैं भी चाहता हूँ कि मेरा फ़ायदा हो और आप भी चाहते हैं तो मेरा फ़ायदा हो। तो सैयद बंधुओं और विश्वनाथ के बीच में एक संधि होती है, ठीक है। विश्वनाथ के बीच में, बालाजी विश्वनाथ, विश्वनाथ से मतलब है हमारा बालाजी विश्वनाथ के बीच में एक संधि होती है। और इस संधि का प्रावधान है कुछ, इस संधि के बारे में हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। यही वो संधि है, यहाँ से मुगलों की तो जो सत्ता वो कमज़ोर होती चली जाएगी और यहाँ से मराठों की सत्ता है वो ऊपर उठती जाएगी। अब ये संधि क्या थी इसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। हमने क्या पढ़ा बालाजी विश्वनाथ के बारे में, इनका शासन रहता है 1713 से 20 तक। इनकी नियुक्ति कौन करता है? साहू। साहू को ये गद्दी दिलवाते हैं और साहू ने एक नया पद सृजन किया था, नया पद बनाया था जिसका नाम था सेना करते। और सेना करते किसे नियुक्त किया था? बालाजी विश्वनाथ को। और उधर से इनकी स्थिति मजबूत देखते हुए मुगल दरबार से कॉल आती है इनके पास, किसकी? सैयद बंधुओं की, कि हमें अपना सम्राट चेंज करना है, आप हमारी सहायता करो। और इसकी सहायता से फर्रुखसियर का तख्ता पलट कर देते हैं। ये शब्द तो आप कई बार समझते हो, तख्ता पलट, ठीक है ना, तख्ता पलट कर देते हैं, यानी कि इनको सत्ता से हटा देते हैं। कौन? विश्वनाथ और सैयद बंधु मिलकर। अब विश्वनाथ, बालाजी विश्वनाथ जी कहते हैं कि मुझे अपनी कुछ शर्तें चाहिए, और वो शर्तें क्या क्या थी, उन शर्तों के बारे में हम पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे अब शर्त की संधि क्या क्या है, ठीक है। अब एक संधि होती है किस किस के बीच में? सैयद बंधु, सैयद बंधु वर्सेज बालाजी विश्वनाथ, ठीक है, बालाजी विश्वनाथ एक संधि है। ये संधि के बारे में हमें पढ़ना बहुत जरूरी जाता है। चलो हम आपके राजा को तो गद्दी से हटा देंगे, हमें क्या मिलेगा? हमारी शर्तें हैं जो आपको माननी पड़ेंगी। क्या? एक तो आपको ना शिवाजी महाराज का क्षेत्र वापस देना पड़ेगा। शिवाजी का क्षेत्र है जहां तक शिवाजी ने शासन किया है वो वापस देना पड़ेगा, ठीक है, शिवाजी का क्षेत्र वापस देना पड़ेगा। किसको? मुगलों को, मराठ, मुगल मराठों को शिवाजी का क्षेत्र देंगे, ठीक है। मुगल हैं वो मराठों का जो क्षेत्र है जो कभी शिवाजी के अंतर्गत आता, शिवाजी के अंडर में आता था, उनको अब वापस करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी बात, साहू की माता जी अभी भी मुगलों की कैद में। साहू की माता जी, साहू की माता और कुछ रिश्तेदार हैं, ठीक है, और वो रिश्तेदार हैं वो अब भी मुगलों की कैद में हैं। साहू की माता और रिश्तेदारों को मुगलों की कैद से आज़ाद करना पड़ेगा, ठीक है, मुगलों की कैद से आज़ाद। चलो ये भी हो जाएगा, आपकी ये शर्त भी मान ली जाएगी, ये भी मान ली जाएगी। अच्छा, और कोई शर्त? एक शर्त ये भी रहेगी हमारी कि हम ना वो दो चौथ, चौथ और सरदेशमुखी का भी अधिकार चाहते हैं। चौथ और सरदेशमुखी, चौथ और सरदेशमुखी भी चाहिए। गलती बहुत हो रही है आज, क्या बात है लिखने में। ये भी हमें चाहिए। चलो ये भी मान ली जाएगी आपकी शर्त। और कोई शर्त? <clears throat> इसके अलावा क्या शर्त थी बहन की? तीन शर्त होती हैं, कौन सी?
एक तो कौन सी थी, ये शिवाजी का क्षेत्र है वो वापस देना पड़ेगा। जो शिवाजी का क्षेत्र है जहाँ तक शिवाजी ने शासन किया था, फिर बाद में मुगलों ने जिस पर अधिकार कर लिया था वो क्षेत्र वापस देना पड़ेगा। चलो ये भी हो जाएगा। साहू की माता और रिश्तेदारों को मुगलों की कैद से आज़ाद करना पड़ेगा, ठीक है। और क्या है, चौथ और सरदेशमुखी दक्कन में, ये क्षेत्र है दक्कन की चर्चा है, ये कहाँ की है, दक्कन की, यानी कि दक्कन क्षेत्र में हमें सरदेशमुखी और ये वापस चाहिए, मुझे हमें अधिकार चाहिए, चलो ठीक है। और क्या है, ये कहते हैं कि भाई ये तो सब आप आपकी कंडीशन पूरी हुई है, हमारी भी कुछ होंगी, चलो आपकी भी करेंगे। इसके साथ ही एक कंडीशन और भी, इसको बोलते हैं भाई, ये क्या बोलते हैं, तीन तो होगी, इसको बोलते हैं, पेपर में पूछा था, इस संधि को बोलते हैं मराठों का मैग्ना कार्टा। इस संधि को बोलते हैं, ये जो संधि है ना, इस संधि को बोलते हैं मराठों का, मराठों का मैग्ना कार्टा, ठीक है, मराठों का मैग्ना कार्टा, इस संधि को बोलते हैं मराठों का मैग्ना कार्टा, ठीक है। और ये जो बालाजी विश्वनाथ हैं, बालाजी विश्वनाथ हैं, इनको बोलते हैं, यहाँ तक दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं, बालाजी विश्वनाथ हैं, इनको बोलते हैं क्या, इनको बोलते हैं शिवाजी के बाद दूसरा मुगल संस्थापक। इनको बोलते हैं शिवाजी के बाद, शिवाजी के बाद दूसरा मुगल संस्थापक, ठीक है। इनकी उपलब्धियां हैं भाई। हम पढ़ रहे थे क्या भाई, पेशवा बालाजी विश्वनाथ के बारे में। इनका शासनकाल रहता है 1713 से 20 का। हम पढ़ रहे थे क्या, ये क्या करता है कि राजा साहू को गद्दी दिलवाता है, ठीक है, वो पढ़ा था हमने। इनको नियुक्त किया जाता है सेना करते, ठीक है। इसके बाद मुगल दरबार से इनके संपर्क होते हैं, जो एक संधि होती है बालाजी विश्वनाथ और शहीद बंधुओं के बीच, शिवाजी का क्षेत्र वापस ले लेता है, साहू की माता और रिश्तेदारों को कैद से आज़ाद करा देता है, चौथ और सरदेशमुखी का अधिकार भी ले लेता है। और ये जो संधि होती है, तीन अधिकार मिलने के बाद इस संधि को बोलते हैं मराठों का मैग्ना कार्टा, ठीक है। और इसको बोलते हैं शिवाजी के बाद दूसरा, ओ यार सॉरी मुगल नहीं मराठा, ये गलती हो गई सॉरी, शिवाजी के बाद दूसरा मराठा, मराठा, मराठा संस्थापक, इसको बोलते हैं शिवाजी के बाद मराठों का दूसरा संस्थापक। और फिर 1720 में इनकी हो जाती है मृत्यु। और इसकी मृत्यु के बाद जो दूसरे पेशवा होते हैं उनका नाम है क्या, बाजीराव, बाजीराव मस्तानी। मूवी देखी थी ना, वो इन्हीं के बेस पे है।
ठीक है, कौन होते हैं? बाजीराव प्रथम। अब पढ़ेंगे हम बाजीराव प्रथम के बारे में। हम पढ़ेंगे अब बाजीराव प्रथम के बारे में। 1720 से 1740। ये आदमी बहुत समझदार है। ये क्या करता, सबसे पहले तो ये सोचता है कि अगर हमें शासन करना है ना तो एक काम तो करना पड़ेगा। ये करता है एक बहुत अजीब सा काम, इससे पहले इस काम पर जोर दिया ही नहीं गया था। क्या करता है ये? ये करता हिंदू पद, हिंदू पद पादशाही, हिंदू पद पादशाही का प्रसार करता है ये कि भाई हमें हिंदुओं को इकट्ठा होना पड़ेगा। हिंदू पद पादशाही का प्रसार करता है ये सबसे ज़्यादा। और इसी के संदर्भ में एक काम और करता है, एक नाम सुना होगा आपने, छत्रसाल बुंदेला। ठीक है, छत्रसाल बुंदेला का नाम तो आपने सुना होगा इतिहास में, अगर नहीं सुना है तो अब आप सुन रहे हो। ठीक है, छत्रसाल बुंदेला। इसी के संदर्भ में इसने क्या किया है कि निस्वार्थ भाव से छत्रसाल बुंदेला है ना, छत्रसाल बुंदेला को कुछ क्षेत्र जीत कर दे दिए। छत्रसाल बुंदेला क्या करता है, इसके कुछ क्षेत्र थे जो मुगलों ने छीन लिए थे लड़ाई के दौरान, मुगलों और रुहेलों ने इनके कुछ क्षेत्र को छीन लिया था, छत्रसाल बुंदेला के क्षेत्र को। अभी क्या करता है, छत्रसाल बुंदेला की सहायता करता है, कहता है कि भाई कोई बात नहीं, तू अपना ही भाई है, तुम्हारे जो क्षेत्र है मुगलों के पास हम वो वापस दिलवा देंगे और रुहेलों के पास आपके जो क्षेत्र हैं वो वापस दिलवा देंगे। और ये हिंदू पद पादशाही का प्रसार कर रहा है कि हमें इकट्ठा होना पड़ेगा तभी हम कुछ कर पाएंगे। और उसी के संदर्भ में हिंदू पद पादशाही के समर्थन के चक्कर में इन्होंने छत्रसाल बुंदेला को मुगलों और रुहेलों के अंतर्गत इनके जो क्षेत्र आते थे वो वापस दिलवा दिए। ठीक है, और इसने क्या किया फिर, निजाम जो हैदराबाद के निजाम थे, इसने निजाम को भी हरा दिया। निजाम को तो बार बार पीटते रहते हैं भाई, ठीक है, निजाम को भी हरा दिया, निजाम को हरा दिया। कई बार करते हैं, बाकी निजाम की तो कई बार ये पिटाई होती है यहाँ पे। निजाम से इनके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे आपके पेपर में। और इसके साथ इनके शासनकाल में एक बहुत बड़ी उपलब्धि होती है, वो है वारना की संधि। ये वारना की संधि है ना, ये बहुत महत्वपूर्ण संधि है। मैं इसको थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ वारना की संधि, क्योंकि है भी बहुत महत्वपूर्ण ये वारना, वारना की संधि। अब वारना की संधि इतनी महत्वपूर्ण क्यों बताई, ठीक है, हमने पीछे पढ़ा था कि जब ताराबाई और साहू के बीच में विवाद हो जाता है तो साहू को तो मिल जाता है सतारा और उसको ताराबाई को मिलता है कोल्हापुर। और ये है ना, ये संधि वारना की संधि क्या होती है, ये सतारा, ठीक है, और कोल्हापुर के बीच में होती है, कोल्हापुर, ठीक है, दोनों के बीच में संधि होती है। कौन सी? सतारा और कोल्हापुर के बीच में। इस संधि के तहत क्या है, ये जो कोल्हापुर में जो शासन कर रहे हैं ना ताराबाई की जो क्या है उत्तराधिकारी, ये क्या कर लेते हैं, ये मान लेते हैं कि भाई आप बड़े हो, हम आपके अनुसार काम करेंगे, जो आप कहेंगे हम वो मान लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, हमें कोई दिक्कत नहीं, कोई ऐतराज़ नहीं है। इसको बहुत बड़ी उपलब्धि मान के चलते हैं, क्योंकि यहाँ से ना अब मराठे इकट्ठे होने शुरू हो जाते हैं, एक संघ बनना शुरू हो जाता है मराठों का, फिर यहाँ से संघ बनना शुरू हो जाएगा भाई, यहाँ से और मजबूत होते चले जाएंगे। कुछ तो बालाजी विश्वनाथ ने कर दिए थे, कुछ काम बचता है वो कौन, बाजीराव प्रथम कर रहे हैं, ठीक है। अब सत्ता अगर दो अलग अलग आदमी चला रहे हैं, वो अपने आप की मन की मानी कर रहा है, वो अपने आप की, तो दिक्कत होती है। यहाँ पे क्या करता है, एक बंदा समर्थन दे देता दूसरों को, चलो हम आप बड़े और आपके फैसले हमें मंजूर हैं। तो यहाँ से क्या होगा, जो आदमी बड़ा है उसकी सेना उसको और मिल जाएगी, उसका समर्थ उसको समर्थन मिल जाएगा औरों का, तो क्या होगा, मजबूती और मिल जाएगी, ठीक है। ये क्या होता है, यहाँ से एक तो सबसे बड़ी उपलब्धि होती है इनकी ये। और इसके साथ ही क्या करते हैं ये, अब बुंदेलखंड, बुंदेलखंड, ठीक है, और बुंदेलखंड के साथ क्या करते हैं, मालवा, बुंदेलखंड, मालवा और गुजरात पर अधिकार कर लेते हैं भाई। अब ये क्या करते हैं, क्षेत्र विस्तार। यहाँ तक तो दिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी, सही है। बुंदेलखंड, मालवा और गुजरात पर अधिकार कर लेते हैं, जिसको हम बोल सकते हैं मराठों का क्षेत्र विस्तार, ठीक है। अब ये क्षेत्र विस्तार कर रहे हैं अपना, ठीक है, और इसी क्षेत्र विस्तार करते हैं और इनको बोलते हैं शिवाजी के बाद, बाजीराव प्रथम को बोलते हैं शिवाजी के बाद गुरिल्ला युद्ध का <clears throat> सक्षम योद्धा, ठीक है। शिवाजी के बाद गुरिल्ला युद्ध, गुरिल्ला युद्ध का यहाँ तक देखिए ना, इनको बोलते हैं शिवाजी के बाद, ये है भाई शिवाजी के बाद गुरिल्ला, गोरिल्ला या गुरिल्ला, ठीक है ना। गुरिल्ला यहाँ तक लिखने में थोड़ी सी नीचे दिक्कत है। गुरिल्ला युद्ध का वास्तविक संस्थापक, या वास्तविक न छोड़ो, संस्थापक या संचालक, संस्थापक। अब मराठों में गुरिल्ला युद्ध के एक तो अच्छे संस्थापक थे कौन? शिवाजी महाराज। उसके बाद अगर गुरिल्ला युद्ध के अच्छे संचालक, अच्छे संस्थापक हुए ना, उनका नाम फिर आता है बाजीराव प्रथम का। और ये बाजीराव प्रथम क्या करते हैं? मराठों को एकत्रित कर देते हैं, संघ के रूप में नियुक्त करते हैं। जहाँ से कौन से कौन से, पूना से तो पेशवा, ठीक है, ये संघ बना रहे हैं, पूना से पेशवा। इसके बाद कहाँ कहाँ से कौन से कौन से होते हैं? नागपुर से भोंसले, नागपुर से भोंसले, ये सभी का एक संगठन बना देंगे भाई, ठीक है। नागपुर से भोंसले, पूना से पेशवा, और कौन से कौन से थे भाई? ग्वालियर से सिंधिया, ठीक है, ग्वालियर से सिंधिया, यह लिख दिया हमने, ग्वालियर, ग्वालियर से सिंधिया। और कहाँ से क्या थे भाई? पूना हो गया, नागपुर हो गया, ग्वालियर हो गया, बड़ौदा से गायकवाड़ हो गए, ठीक है, बड़ौदा से हो गए गायकवाड़ हो गए, ठीक है। इनका एक संगठन बना देता है। और इंदौर से होलकर, और इंदौर से होलकर, ये एक संगठन बना देता है। ये जब तक ये संगठन रहेगा, जब तक ये संगठन रहेगा तो मराठा शक्ति का विस्तार होगा, पतन नहीं होगा। लेकिन एक समय ऐसा आ जाता है कि ये संगठन टूटने लगता है और मराठाओं का भी पतन होना शुरू हो जाता है। वो आगे आएगा, लेकिन अभी तक है मराठाओं का उत्थान हो रहा है, विस्तार हो रहा है, वो क्षेत्र भी जीत रहे हैं, ठीक है। तो हम पढ़ रहे हैं यहाँ तक इनकी शासनकाल की उपलब्धि है। क्या है बाजीराव प्रथम की? इसने सबसे एक सबसे बड़ी उपलब्धि एक तो ये थी हिंदू पद पादशाही का प्रसार किया। इसी के संदर्भ में छत्रसाल बुंदेला के वो क्षेत्र इन्होंने वापस दिलवा दिए जो कभी मुगलों ने और रुहेलों ने इनसे छीन लिए थे। इसने और क्या किया, निजाम को हरा दिया। और इसने क्या किया, वारना की एक संधि कर ली। वारना की संधि किसके साथ की? कोल्हापुर के साथ। कोल्हापुर में भी इन्हीं के चाचे, जो चाची और चाची के लड़के हैं वो शासन कर रहे हैं, उनके साथ संधि कर ली कि हम इकट्ठे होकर शासन करेंगे, ठीक है। वो भी बहुत बड़ी उपलब्धि थी जहाँ से मराठों की एकत्रता होनी शुरू हो गई, एकता होनी शुरू हो जाती है अच्छी। और ये क्या करते हैं, बुंदेलखंड, मालवा, गुजरात पर भी अधिकार कर लेते हैं, जिससे इनका क्षेत्र और बढ़ जाता है, ठीक है। इसके बाद इनकी खास बात है, इनको किस नाम से ज़्यादा जाना जाता है, इनकी खास बात यह है कि इनको गुरिल्ला युद्ध का, शिवाजी के बाद गुरिल्ला युद्ध का वो दूसरा संस्थापक बोलते हैं इनको, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने क्या किया, मराठों का एक संगठन, एक संघ बना दिया, जिस संघ में कुछ लोग शामिल हैं और जब तक ये संघ रहेगा तो मराठा किसी से हारेंगे नहीं, ठीक है। वो बात अलग है हार भी जाते हैं, लेकिन ये हारने के बाद भी इतने प्रबल हैं कि अपनी जीत चेंज कर सकते हैं, हार को भी अपनी जीत में बदल सकते हैं। जहाँ से पूना से तो पेशवा होते हैं, पूना से पेशवा होते हैं, नागपुर से भोंसले होते हैं, ग्वालियर से सिंधिया होते हैं, बड़ौदा से गायकवाड़ होते हैं, इंदौर से होलकर होते हैं। इनका संघ बन गया और जब तक ये संघ रहेगा मराठा किसी से नहीं हारेंगे इतने जल्दी। और इसके बाद क्या हो जाता है, 1740 में इनकी हो जाती है मृत्यु। और इसके बाद आते हैं इनके उत्तराधिकारी कौन, बालाजी बाजीराव, ठीक है। इनके बाद कौन आते हैं, बालाजी बाजीराव। अब पढ़ेंगे हम बालाजी बाजीराव के बारे में। अब पढ़ेंगे हम बालाजी बाजीराव के बारे में। बालाजी बाजीराव के बारे में ही पानीपत का तृतीय युद्ध होता है और इस युद्ध के बाद इनकी मृत्यु भी हो जाती है, ठीक है। अब पढ़ेंगे हम किसके बारे में, बालाजी बाजीराव के बारे में, ठीक है। बालाजी बाजीराव 1740 से 61 तक का इनका समय रहेगा, ठीक है। 1740 से 61 तक का समय रहेगा। अब क्या है, इनको बोलते हैं नाना साहब। नाना साहब के नाम से इनको जाना जाता है, नाना साहब के नाम से फेमस हैं। और इन्हीं के शासनकाल में जब ये 1740 में तो बनते, 1761 तक रहते हैं। 1749 में साहू की मृत्यु हो जाती है। 1749 में क्या होता है, साहू की हो जाती है मृत्यु, साहू की मृत्यु। अब साहू हैं ये नाम नाम के शासक हैं, कर्ता धर्ता पेशवा ही होते हैं, ठीक है। पेशवाओं की सत्ता ही मजबूत है। इसी दौरान क्या होता है, फिर साहू की मृत्यु के बाद एक संधि हो जाती है जिसको बोलते हैं संगोला की संधि। 1749 में इनकी मृत्यु हो जाती है। 1750 में एक संधि होती है संगोला की संधि। क्या होती है, संगोला की संधि। कहाँ की, संगोला की संधि। इस संगोला की संधि के तहत क्या होता है, अब है मराठा साम्राज्य का, मराठा साम्राज्य का या मराठा साम्राज्य की सत्ता है, जो राजनीति है वो किसके अंतर्गत आ जाती है, बड़ी मात्रा आएगी राजनीति अब पेशवा के अंतर्गत है भाई।
अब ये राजनेता हो गए हैं पूरे, क्योंकि अब शिवाजी के उत्तराधिकारी बचे नहीं है, पेशवा करेंगे जो भी करेंगे अब संगोला की संधि के तहत, ठीक है। और इसने क्या किया, मालवा था, बुंदेलखंड था, गुजरात था, इनको तो जीत पहले ही लिया था। और इसके साथ साथ इस, इन्होंने क्या कर दिया था भाई, इसके साथ साथ इन्होंने <clears throat> तंजोर को भी जीतता था। अब देखेंगे पहले मालवा, बुंदेलखंड, ठीक है, गुजरात, इनको तो पहले जीत लिया था। अब इसने तंजोर को भी जीत लिया। और इनके शासनकाल में सबसे ज़्यादा क्षेत्र विस्तार होता है भाई, सबसे ज़्यादा। और भी छोटे छोटे क्षेत्र हैं, इन्हीं के शासनकाल में बा, बालाजी बाजीराव के शासनकाल में सबसे ज़्यादा क्षेत्र विस्तार होते हैं। और एक समय ऐसा लगता है कि आगे अब मुगल सत्ता तो कमज़ोर होती जा रही है, मुगल सत्ता कमज़ोर होती जा रही है। अब ऐसा लगता है कि ये समय आएगा अब कि भारत पर शासन मराठे करेंगे। भारत पर शासन कौन करेगा? मराठे करेंगे। ऐसा एक समय आ जाता है जहां से लगता है कि भारत पर शासन मराठे करेंगे, ठीक है। 1761 तक तो ऐसा लगता है, बाकी 1761 में ये हार जाते हो बात अलग है, क्योंकि यहाँ से इनका वास्तविक संस्थापक और यहाँ से क्षेत्र विस्तार बहुत ज़्यादा हो जाता है। और एक समय तो यहाँ तक भी आ जाता है कि <clears throat> बाजीराव थे ना, बाजीराव प्रथम, जो बाजीराव प्रथम थे, ये बालाजी बाजीराव, इनसे पहले जो बाजीराव प्रथम थे ना, बाजीराव प्रथम, इनके बारे में एक फैक्ट और था। ये क्या करते हैं, दिल्ली पर आक्रमण भी कर देते हैं। एक समय ऐसा भी होता है दिल्ली पर आक्रमण कर देते हैं इनके पहले वाले, ठीक है। और उस दौरान क्या होता है कि दिल्ली का जो शासक है ना, मोहम्मद शाह रंगीला, ठीक है, मोहम्मद शाह है रंगीला, एक समय ऐसा भी होता है कि मोहम्मद शाह रंगीला ना दिल्ली छोड़कर भाग जाता है। अब देखो भाई सत्ता कितनी मजबूत होती जा रही है। बालाजी बाजीराव है और इनसे पहले थे बाजीराव प्रथम, उनसे पहले थे बालाजी विश्वनाथ, ठीक है। अब बाजीराव प्रथम क्या करते थे, जिन्होंने हिंदू पद पादशाही का समर्थन किया था, ठीक है, उन्होंने मुगलों से भी क्षेत्र छीन के छत्रसाल बुंदेला को दे दिया था। एक समय ऐसा भी आता है कि ये ना दिल्ली पर आक्रमण कर देते हैं बाजीराव प्रथम, और मुगल बादशाह ना जिनका नाम है मोहम्मद शाह रंगीला, वो अपनी गद्दी छोड़कर भाग जाते हैं, ठीक है। कभी ऐसा भी समय रहा था कि राजा राम मुगलों के डर से अपनी मराठा सत्ता को नहीं संभाल पाए थे। अब वो समय चल रहा है, मराठों के डर से मुगल अपनी गद्दी छोड़ के भाग रहे हैं। ये होता है समय का परिवर्तन, ठीक है। यहाँ से इनका बड़ा परिवर्तन होता है और अपनी सत्ता बहुत ज़्यादा मजबूत करते चलते जा रहे हैं। और एक समय क्या होता है कि ये 1771 में ना, 1771 में इनकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि है जिनका नाम है, आपने पढ़ा था 1771 के बारे में, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के बारे में, ठीक है। मुगल काल हम पढ़े थे, वहाँ पढ़ के आए थे शाह आलम द्वितीय। अगर इनके बारे में नहीं पता है तो पीछे मुगल काल के वीडियो आप देखें, वहां से आपको पता चल जाएगा शाह आलम द्वितीय कौन थे। जब ना, इससे पहले एक छोटी सी बात और रिवाइज करा दूं मैं, हमने पढ़ा था एक बंगाल के बारे में। जब बंगाल के बारे में हमने दो युद्ध पढ़े थे, प्लासी का युद्ध और एक बक्सर का युद्ध। तो बंगाल पढ़ा था तो हमने बक्सर के बारे में भी पढ़ा था, ठीक है। बंगाल पढ़ा था तो बक्सर के बारे में भी पढ़ा था, जो कि 1764 में होता है। अब यहाँ की पूरी चर्चा नहीं करेंगे बक्सर के युद्ध की, वह हम पढ़ चुके हैं, अपना इतना समय खराब नहीं करेंगे। अब इतना तो आपको पता ही था कि बक्सर का युद्ध हुआ था ना, उसमें कौन, <clears throat> मुगल बादशाह, अवध के नवाब और बंगाल के नवाब, तीनों की सेनाएं हार जाती हैं और जिसके बदले कुछ संधियां होती, इलाहाबाद की दो संधि होती, वो हम पहले पढ़ चुके थे। उसमें एक बात हमने ये भी पढ़ी थी कि ये जो शाह आलम द्वितीय है ना, शाह आलम द्वितीय हैं, ये अब अंग्रेज़ों के पेंशन याफ्ता हो गए। अब उनकी पेंशन से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अंग्रेज़ों की पेंशन से। कौन? शाह आलम द्वितीय। अब 1771 का समय ऐसा भी आ जाता है एक बार कि ये ना शाह आलम द्वितीय को भी ना दिल्ली ले आते हैं। वो बात अलग है कि उस समय ये बाजीराव की जगह माधवराव होता है, ठीक है। अब क्या हुआ था, चलो इनके बारे में भी हम थोड़ा डिस्कशन और कर लेते हैं। ये अपनी सत्ता मजबूत कर रहे हैं। 1761 में पानीपत की लड़ाई होती है। जगह कहाँ खाली है, यहाँ खाली कर लेते हैं। कहानी समझें। जो क्लास पढ़ाई जा रही है इसकी PDF नोट्स आपको क्लास टॉपिक कंप्लीट होने के बाद मिल जाएंगे। 1761 में क्या होता है, पानीपत की तीसरी लड़ाई होती है भाई, आप सभी जानते हैं तीसरी लड़ाई। इस लड़ाई में मराठा हार जाते हैं। ऐसा लगता है कि मराठा अब हार गए हैं, अब मराठा शक्ति का पतन हो चुका है, पर ऐसा कुछ ज़्यादा नहीं है। लेकिन फिर भी क्या है कि इनके बाद है ना अगला जो आता हुआ आता है माधवराव। माधवराव माधवराव बहुत अच्छा प्रबल एक सैनिक भी है और एक राजनेता भी है। ये एक सैनिक भी है और ये राजनेता भी है। ये क्या करता है, कौन, माधवराव, वापस से ही मराठों की सेना इकट्ठी करता है, मराठों को फिर से एक मजबूत सत्ता के रूप में उभारता है। और ये क्या करता है, माधवराव 1761 में इनका शासनकाल रहता है माधवराव का 1761 से लेकर 1772 तक का, क्योंकि 1761 में तो ना इनकी मृत्यु हो जाती है, उसके बाद कौन आते हैं, माधवराव। माधवराव का 1772 तक रहता और माधवराव के बाद है ना अब मराठा साम्राज्य का पतन शुरू हो जाएगा। अब हम माधवराव के बारे में जानें तो माधवराव ऐसे शासक हैं जो कि मात्र सत्रह साल की उम्र में ही, मात्र सत्रह साल की उम्र में ही पेशवा बनते हैं। लेकिन क्या करते हैं ये 1771 में शाह आलम द्वितीय को अंग्रेज़ों से लेके आते हैं, अंग्रेज़ों से चलो भाई आप इनकी पेंशन छोड़ो दिल्ली आओ। और ये क्या करते हैं, शाह आलम द्वितीय को दिल्ली ले आते हैं, ठीक है ना, दिल्ली की गद्दी वापस दिलवा देते हैं, चलो आपको दिल्ली की गद्दी वापस। और क्या करते हैं, हम कहते हैं वो करते चले जाओ और पेंशन आपको हम देंगे। अब देखो मुगलों को पेंशन कौन दे रहे हैं, मराठे दे रहे हैं। मुगलों को पेंशन मराठे दे रहे हैं। यह है समय का परिवर्तन। लेकिन बदकिस्मती से 1772 में क्षय रोग से माधवराव की मृत्यु हो जाती है, माधवराव की हो जाती है मृत्यु, और यहाँ से फिर इनका पतन स्टार्ट हो जाता है। अब माधवराव तक तो हमने पढ़ा है कहानी क्या है। माधवराव के बाद नारायण राव आएगा, रघुनाथ राव आएगा, वो फिर जाके सूरत की संधि कर लेगा, ऐसी ऐसी संधियां चलेंगी, यहाँ से लड़ाइयाँ होंगी अंग्रेज़ों के साथ, और यहाँ से सारा खेल खत्म यानी कि बिगड़ता चला जाएगा और लास्ट में चलकर ये खेल खत्म भी हो जाएगा। तो अगली क्लास में हम पढ़ेंगे इनके बारे में कौन सी कौन सी संधियाँ होती है, क्या क्या विवाद होते हैं। अब तक मुगल सम्राट, ये अब तक मराठा जो पेशवा हों इकट्ठे हैं, माधव राव तक भी इकट्ठे हैं। माधव राव की मृत्यु के बाद इनका बिखराव शुरू हो जाता है, पतन शुरू हो जाता है। पतन और बिखराव हम आगे की दो क्लासेज में पूरा करेंगे। तो तब तक आप हमारे चैनल पर बने रहिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.